नमस्ते भारत, आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे पुलिस फोन को ट्रेस करती है और जब फोन खो जाता है तो वो आसानी से पुलिस कैसे ढूंढ देती है, वो सारी चीजें जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आपके सामने आई ए एन ए लिखा होगा, इसका मतलब होता है इंटरनेट असाइन नंबर एक्टिविटी, यानी कि आई ए एन ए का काम क्या है। ये आईपी एड्रेस सुना है आपने? मैं बता देता हूं, आईपी एड्रेस कुछ इस तरीके का एड्रेस होता है, यानी कि ध्यान से सुनो, जब आप लोग इंटरनेट का रिचार्ज करवाते हो या फिर जब आप मॉडेम वगैरह खरीदते हो तब आपने डॉक्यूमेंटेशन कराते होंगे, सिम खरीद ली या फिर मॉडेम वगैरह का आ, वो करवाते होंगे रजिस्ट्रेशन, तो आप आधार कार्ड वगैरह देते हो जिसमें आपकी डिटेल्स या इंफॉर्मेशन को शेयर करती है, कंपनी ले लेती है। तो उससे क्या होता है, वो आईपी एड्रेस जनरेट करती है आपके नाम पर, आपके एड्रेस के नाम पर। जैसे कि कार में नंबर लगा होता है, आप ट्रैफिक रूल तोड़ते हो, चालान कट जाता है, तुरंत घर पे आ जाता है, यानी कि कार के नंबर से आपके घर का नंबर एड्रेस आइडेंटिफाई कर लिया जाता है। सेम इसी तरीके से यहाँ फोन में एक आईपी एड्रेस होता है जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है, एड्रेस, और उसी एड्रेस का उपयोग करके आपकी पूरी की पूरी डिटेल निकाली जा सकती है। कुछ ऐसा होता है आईपी एड्रेस, देख सकते हो, ठीक है। हर मोबाइल का और हर डिवाइस का आईपी एड्रेस अलग अलग होता है, ठीक है। आगे ध्यान दो, और उसे असाइन कौन करता है? ये इंटरनेट असाइन नंबर अथॉरिटी, ये आई ए एन ए, क्योंकि भाई साहब ये जो मामला है वो सारे लोगों का है, ठीक है, पब्लिक का है, तो ये आई ए एन ए असाइन करता है इन चीजों को, और उसके पास, इस आई ए एन ए के पास जो है आईपी एड्रेस का पूरा का पूरा डाटा रहता है, कलेक्ट रहता है। दो तरीके के आईपी एड्रेस होते हैं, और ये आईपी एड्रेस का जो काम होता है वो क्या होता है, एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट करना। या आप वेबसाइट सर्च कर रहे हो तो आपका आईपी एड्रेस सर्वर तक पहुंचेगा और सर्वर से फिर इंफॉर्मेशन आप तक आएगी। तो कौन कौन से होते हैं, एक तो होता है भाई साहब स्टैटिक, कौन सा स्टैटिक, एक होता है डायनेमिक। स्टैटिक आईपी एड्रेस का मतलब क्या हुआ है, ऐसा आईपी एड्रेस जो कि एक व्यक्ति के पास एक ही है। मान लो जैसे कि ये जियो कंपनी है, इसके पास 500 आईपी एड्रेस हैं और इसे 500 कस्टमर को बांटने हैं, तो आराम से डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है, एक आईपी एड्रेस एक व्यक्ति को दे दे, ठीक है। लेकिन ज्यादातर कंपनियां ऐसे काम नहीं करती। कंपनियां क्या करेंगी, मान लो 500 आईपी एड्रेस खरीदेंगी और 2000 बच्चों को, या 2000 बच्चों को बोल रहा हूं, 2000 लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देती हैं, बांट देती हैं। पूछो कैसे, जैसे कि आपने इंटरनेट अभी चलाया तो एक आईपी एड्रेस की जरूरत पड़ेगी आपको। मान लो जैसे ही आपने इंटरनेट ऑन किया तो आपके पास एक आईपी एड्रेस आ गया, है ना। आप जब तक उसे यूज कर रहे हो तब तक कर रहे हो, जैसे ही आप इंटरनेट ऑफ करोगे तो वो आईपी एड्रेस किसी और के पास पहुंच जाएगा, यानी कि एक ही आईपी एड्रेस से तीन चार लोग निपटा मारेंगे ये लोग, है ना। मान लो ऐसे ही करके 100 आईपी एड्रेस कोई पहले 100 व्यक्ति चला रहे हैं, उन्होंने इंटरनेट ऑफ किया तो अगले दूसरे 100 जब वो इंटरनेट ऑन करेंगे तो उनके पास पहुंच जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, है ना। मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पे ये आईपी एड्रेस किसी के पास होता है। तो भाई साहब आईपी एड्रेस जो होता है ना वो ही खेल कर देता है मोबाइल को ट्रेस करने का, है ना। जीपीएस लोकेशन वगैरह में सब जगह इस्तेमाल होता है। तो एक बात बताओ, जब एक आईपी एड्रेस है किसी व्यक्ति के पास, तो उससे तो पता लगाया जा सकता है कि इसका मोबाइल कहाँ है। लेकिन ऐसा व्यक्ति जिसके पास आईपी एड्रेस बार बार बदल रहे हैं, उन आईपी एड्रेस को बोलते हैं हम डायनेमिक आईपी एड्रेस। तो उनका आईपी एड्रेस कैसे पता लगाया जा सकता है? देखो, जो कंपनी यहाँ पर सिम बेच रही है, जैसे कि ये जियो हो गया, एयरटेल हो गया, वो खुद लॉग मेंटेन करते हैं, एक लिस्ट मेंटेन करते हैं और वो ये लिखते हैं इस व्यक्ति को हमने ये वाला आईपी एड्रेस असाइन किया था इस डेट और इस टाइम को, ठीक है। तो इस तरीके से लॉग मेंटेन करते हैं और अपने आईपी एड्रेस बचा लेते हैं। 500 आईपी एड्रेस में 2000 लोगों का काम कर, काम खत्म कर देते हैं। एक अलग से लिस्ट बनाते हैं, उसमें आपका टाइम और डेट मेंशन कर देते हैं कि इस टाइम और इस डेट में इनके पास ये वाला आईपी एड्रेस था। तो ये हो गया डायनेमिक आईपी एड्रेस। देखो अब यहाँ ध्यान दो, होता क्या है, जैसे ही आपने यहाँ पे सर्च किया पुटुर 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 कोई वेबसाइट है ना, जैसे ही आप वेबसाइट सर्च करोगे या कुछ भी चीजें सर्च करोगे तो आपका आईपी एड्रेस पहुंचेगा वहाँ पर, ठीक है, जहाँ उस सर्वर पर जहाँ से तुम इंफॉर्मेशन निकालना चाह रहे हो, और वही चीज सेम आईएसपी के पास पहुँच जाएगी, मतलब कहाँ, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के पास, क्योंकि उसे भी तो पता चलना चाहिए कि आपका आईपी एड्रेस कहाँ जा रहा है। तो यानी कि आपकी जो भी डिटेल थी, आईपी एड्रेस यानी कि तुम, तुम्हारी लोकेशन, वो सब यहाँ पे स्टोर होगी कि इसने, इस व्यक्ति ने इतने टाइम को ये वाली वेबसाइट सर्च की थी, ठीक है। अगर कोई इंफॉर्मेशन निकालनी होगी तो पुलिस वुलिस वाले या किसी को भी चाहिए होगी गवर्नमेंट में से, तो वो यहाँ से निकाल सकती है। आगे ध्यान दो, अब देखो फोन को कैसे ट्रेस किया जाता है। दो तरीके होते हैं, एक तो जीपीएस ऑन हो यानी कि ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम अगर ऑन है तो एग्जैक्ट लोकेशन बताई जा सकती है फोन की वो कहां पे है, और उसमें मदद लगती है सैटेलाइट की, है ना। और इसको बोलते हैं ट्रायंगुलेशन मेथड ही बोलते हैं। दो तीन सैटेलाइट होती हैं, तीन सैटेलाइट का उपयोग करके आपकी एग्जैक्ट लोकेशन ट्रेस की जा सकती है। लेकिन मान लो जीपीएस ऑफ है तो थोड़ा सा लोकेशन को ट्रेस करना मुश्किल हो जाता है पुलिस वालों के लिए। मान लो हमारा फोन खो गया है, हम तो खैर नॉर्मल लोग हैं, हमारा फोन तो कोई देगा नहीं, है ना। पुलिस वालों के पास जाएँगे कि भाई साहब ट्रेस करोगे क्या, वो बोलेंगे नहीं नहीं भगो यहाँ से, आपका फोन ट्रेस क्यों करेंगे, टाइम है इतना। लेकिन ऐसे ही किसी नेता का फोन पहुँच जाए उनके पास कि भाई साहब एफआईआर लिखो और मेरा फोन खो गया, तुरंत सर्विलेंस पे लगा दो और ढूंढ के जल्दी लेके आओ, तो भागते भागते काम चालू कर देंगे। तो सर्विलेंस पे लगाएँगे वो पहले फोन को, पहले तो एफआईआर लिखेंगे कि भाई साहब ये फोन खो गया है, अगर इससे कोई गलत काम होता है तो उस व्यक्ति की जिम्मेदारी नहीं है जिसका ये फोन था, ठीक है। तो वो एफआईआर इसलिए होती है। लेकिन जैसे ही उसे सर्विलेंस पे लगाने जाते हैं तो उसमें ये वाला number I E I M E I number, ये जो नंबर देख रहे हो ना पीछे, ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहता है। इसका फुल फॉर्म है internet mobile equipment identity, international mobile equipment identity होता है इसका, ठीक है। अब यहाँ पे जो I M E I number होता है, इसकी मदद से इसको ट्रेस किया जाता है आसानी से। पूछो कैसे? देखो कोई अगर चोर है, इस मोबाइल को चुरा के ले जाएगा तो अपनी सिम तो बाहर निकाल देगा उसमें से, ठीक है, स्विच ऑफ रखेगा दो चार दिन। लेकिन जैसे ये सर्विलेंस पे लगाएँगे तो क्या करेंगे, इस I M E I number को ले लेंगे, उससे जिसका खोया है उस व्यक्ति से, सांसद या नेता मंत्री किसी का भी खोया हो, नॉर्मल का तो मिलता ही नहीं, तो ये पुलिस क्या करेगी, आ, जितने भी जियो वाले हैं, एयरटेल वाले हैं, सर्विस प्रोवाइडर हैं ये, है ना, इन सबको ये भेज देगी, ऑपरेटर्स को सबको भेज देगी ये आईएमईआई नंबर कि भाई साहब इसको सर्विलेंस पे लगा दिया है, आप जल्दी से देखो, ये फोन जैसे ही ऑन हो उसे ट्रेस कर लेना। अब मान लो इसके अंदर कोई भी सिम डालते हैं, जो चोर है वो कोई भी सिम डालता है, आइडिया की डालता है, वोडाफोन की डालता है, या किसी भी सिम को डाल के वो जैसे ही ओपन करता है तुरंत उनके पास मैसेज आ जाएगा। जैसे कि मान लो आइडिया की सिम डाली तो आइडिया के ऑपरेटर के पास मैसेज आ जाएगा कि भाई साहब ये फोन मिल चुका है, इस फोन की लोकेशन वहां पे है, ठीक है, जहां पे भी दिखाएगा, ठीक है। जैसे कि मान लो यहाँ लोकेशन दिखा रहा है, जैसे ही फोन में सिम डाल के ऑन करेगा तो ये ऑन हो जाएगी। इस मेथड को भी ट्रायंगुलेशन मेथड बोलते हैं। इसमें है ना तीन सेल टावरों का उपयोग किया जाता है, लेकिन इस मेथड से एकदम एग्जैक्ट लोकेशन जो है पता नहीं की जा सकती। हाँ, थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है, जैसे कि ये इधर लोकेशन बता रहे हैं तो फोन यहाँ पे होगा, फोन यहाँ पे हो सकता है, फोन यहाँ पे हो सकता है, तो एकदम प्रॉपर एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता लगाई जा सकती, है ना। तो इसमें क्या होगा, आईएमईआई नंबर जो होता है वो भाई साहब ऑपरेटर्स के पास भेजा जाता है, जियो, आइडिया, वोडाफोन सबके पास भेजा जाता है, और उन्हें बताया जाता है कि जैसे इस फोन में किसी की भी सिम डलती है तो तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म करें, और पुलिस इधर जाएगी और सर्च करेगी, इस फोन को ढूंढ लेगी, ठीक है। बस उन्हें तो बस थोड़ा सा इशारा चाहिए, मिल गया, इधर उधर से वो ढूंढ लेंगे फिर तो, है ना। तो यही तरीका होता है फोन को पता लगाने का। ऐसे ही फोन ट्रेस होते हैं, बढ़िया तरीके से जम के धुलाई होती है फिर चोरों की <laughs> कुछ नहीं होता ऐसा, मैं तो अंदाजा लगा रहा हूँ ऐसे ही, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन होंगी तो वो भी पास करेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहो।